बच्चों, आज का हमारा जो विषय है ये है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। जैसा कि नाम से आप समझ रहे हैं कि पृथ्वी को बाहर से तो हम सब देख सक रहे हैं, महसूस कर सक रहे हैं, लेकिन पृथ्वी अंदर से कैसी होगी यह वास्तव में हमारे लिए कौतूहल का विषय है। जैसे बच्चों, हम अपने शरीर को देखते हैं, हम देखते हैं कि हमारा शरीर ऊपर से जो दिखाई दे रहा है अंदर से बिल्कुल भिन्न है। ऐसे ही पृथ्वी हमें जो ऊपर से दिखाई दे रही है वास्तव में वह ऐसी नहीं है, वह बहुत अलग है। और पृथ्वी की यह जो भिन्नता है, ये जैसे पृथ्वी के अंदर से हमें कभी समझ में आता है कि कहीं भूकंप आए हैं, ये पृथ्वी के अंदर से आने वाली गतियां हैं, झटके लगते हैं। पृथ्वी के अंदर से ज्वालामुखी का उद्गार होता है, खूब सारा गर्म लावा बाहर निकल जा रहा है। तो ये वास्तव में हमारे लिए एक कौतूहल का विषय हम इसको कह सकते हैं कि पृथ्वी अंदर से कैसी होगी, क्योंकि पृथ्वी में हम बहुत सी बातों को महसूस कर रहे हैं। जैसे हम जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर गोल घूम रही है, इसे पृथ्वी का रोटेशन या परिभ्रमण कहते हैं और इससे दिन और रात हो रहा है। ये पृथ्वी गोल घूमने की गति क्या है? यदि हम गति को महसूस करते हैं तो 24 घंटा पृथ्वी अपने अक्ष पर एक बार गोल घूमने में लगा रही है। यह भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि पृथ्वी घूम कैसे रही है। उसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और इसे हम परिक्रमण कहते हैं। यह परिक्रमण पृथ्वी एक निश्चित अक्ष, एक ऑर्बिट है, उस ऑर्बिट में वह कर रही है, वह अपने ऑर्बिट से विचलित नहीं होती। ये क्या कारण है कि पृथ्वी में विचलन नहीं है, वह एक निश्चित कक्ष पर सूर्य का चक्कर लगा रही है। यानी पृथ्वी में क्या है? स्थिरता है। तो ये स्थिरता पृथ्वी में कहाँ से आई? पृथ्वी के हम चारों तरफ देखते हैं कि एक वायुमंडल की सीमा है और उसके बाद अंतरिक्ष प्रारंभ हो जा रहा है। तो यह वायुमंडल जो पृथ्वी के आकर्षण में है, पृथ्वी के चारों तरफ एक कंबल की भांति यह बना हुआ है। तो यह वायुमंडल पृथ्वी के आकर्षण में क्यों है?
हम जब पृथ्वी पर उछल कूद मचाते हैं तो वापस पृथ्वी पर अपनी सतह पर आ जाते हैं। क्या कारण है? ये सब गुरुत्वाकर्षण के कारण है। पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण कहाँ से आया? तो ऐसी बहुत सी बातें हमारे लिए कौतूहल का विषय है। हमें यह जानने की बहुत उत्सुकता रहती है कि ये सब क्यों होता है, और इसीलिए आज हम पृथ्वी के अंदर का अध्ययन करेंगे। हम धरातल के ऊपर में देखते हैं कि धरातल के ऊपर में कई प्रकार की चट्टानों का समूह है और इन्हीं चट्टानों से धरातल का निर्माण हुआ है। चट्टानें टूट फूट रही, मिट्टी बन गई, लेकिन कुल मिलाकर चट्टानों का अंश धरातल के ऊपर देखने को मिलता है। और इस आधार पर यदि हम पृथ्वी की स्थिति का आकलन करें तो कुछ विद्वानों ने जो पृथ्वी का आकलन किया है कि पृथ्वी का भार, इसका मास कितना है, तो पृथ्वी का मास जो है आप यहाँ पर देख रहे हैं पाँच दशमलव नौ आठ गुणित दस, इसकी घात सत्ताईस ग्राम, ये पृथ्वी का भार इससे निकाला गया है। इसी प्रकार से पृथ्वी का जो आयतन है, इसका वॉल्यूम, वॉल्यूम निकालने के लिए ये जो सूत्र है शून्य एक दशमलव एक गुणित दस की घात सत्ताईस घन सेंटीमीटर, इससे हम पृथ्वी का आयतन ज्ञात करते हैं। तो ये तो भार और आयतन कैसे ज्ञात किया गया, उसी प्रकार से पृथ्वी का जो औसत घनत्व है, यह घनत्व पाँच दशमलव पाँच दो ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर में आंका गया है। पृथ्वी की चट्टान जो धरातल के ऊपर में पाई जा रही है, इसका घनत्व दो दशमलव सात ग्राम है। तो इस प्रकार से ये जो घनत्व जिससे हम पृथ्वी की जानकारी को महसूस कर रहे हैं, यह एक महत्वपूर्ण तथ्य है। तो बच्चों, अब हम सबसे पहले पृथ्वी के अंदर क्या है, कैसी है हमारी पृथ्वी अंदर से, यदि हम इस बात की ओर जानना चाहें तो हमारे सामने में दो महत्वपूर्ण जो तत्व या साधन हम कह सकते हैं, कारक कह सकते हैं, ये हमारे सामने में आते हैं। इसमें पहला जो है यह है अप्राकृतिक साधन और दूसरा प्राकृतिक साधन।
अप्राकृतिक साधन क्या है? पृथ्वी पर पाए जाने वाले जो तापमान की स्थिति है, पृथ्वी पर पाए जाने वाला घनत्व और पृथ्वी के भीतर में दबाव की जो विभिन्न परिस्थितियाँ हैं, यह अप्राकृतिक कारणों के अंतर्गत आती है। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि घनत्व क्या है। बच्चों, घनत्व शब्द से आप परिचित हैं। ये घनत्व क्या होता है? ये भार को बताता है और इसको जानने के लिए अभी मैंने जैसे आपको एक सूत्र बताया कि घनत्व को जानने के लिए ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर से हम घनत्व निकालते हैं। अर्थात जैसे एक सेंटीमीटर लंबा, एक सेंटीमीटर चौड़ा और एक सेंटीमीटर ऊंचा, मान लीजिए एक बॉक्स है, उस बॉक्स में आप अलग-अलग वस्तुएं जैसे भरते हैं तो ये अलग-अलग वस्तुओं की जो स्थिति है, इसका वजन है, ये अलग-अलग इसमें आएगा। मान लीजिए इस बॉक्स में आप लोहा भरेंगे तो लोहे का वजन अधिक होगा, लेकिन इस बॉक्स में यदि आप गेहूं भर देते हैं तो गेहूं का वजन कम होगा। तो ये एक सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर का जो बॉक्स है, इसमें हम कौन सी वस्तु भर रहे हैं और उसका वजन कितना होता है, यह घनत्व कहलाता है। घनत्व का और आप समझ सकते हैं कि जैसे आप एक किलो का बाट देखते हैं, ये बाट सघन है और ये छोटे से आकार का होता है, लेकिन जब आप एक किलो की कोई वस्तु खरीदते हैं तो उस वस्तु का आकार ज़्यादा बड़ा हो जाता है। जैसे आप गेहूं खरीदते हैं, चावल खरीदते हैं तो वो इतने बड़े कैरी बैग में आता है। और भी अलग-अलग चीज़ों का जो वजन होता है उसके अनुसार उसकी मात्रा कम ज़्यादा होती रहती है और यही घनत्व कहलाता है। पृथ्वी पर यदि हम घनत्व का अध्ययन करते हैं तो पृथ्वी के सबसे ऊपरी भाग जिसको हम सतह कहते हैं, इस सतह का घनत्व जो है वह 2.7 से 2.9 तक पाया जाता है। और जैसे जैसे हम सतह से भीतर की ओर जाते हैं, भीतर में घनत्व की मात्रा क्रमशः बढ़ती चली जा रही है। पृथ्वी के भीतर की जो स्थिति है, वहाँ पर पृथ्वी का जो घनत्व है सतह के ठीक नीचे और कुछ गहराई तक जब हम देखते हैं तो पृथ्वी का घनत्व तीन से तीन दशमलव पाँच यानी घनत्व बढ़ गया। पृथ्वी के भीतर में पाई जाने वाली जो तत्व है, जो चट्टाने है, इसका वजन अधिक होता है। इसी प्रकार से और भी अधिक गहराई पर यदि हम जाते हैं, लगभग 400 किलोमीटर की गहराई तक हम यदि जाते हैं तो पृथ्वी का घनत्व तीन दशमलव एक से चार दशमलव सात पाँच के बीच पाया जाता है। क्रमशः गहराई पर जाने पर लगभग 700 किलोमीटर की गहराई पर जाने पर घनत्व 4.7 से लगभग 5 तक पाया जा रहा है। इसी प्रकार से और भी अधिक गहराई पर यदि हम जाएंगे, लगभग 2900 किलोमीटर की गहराई पर जाते हैं तो पृथ्वी का जो घनत्व है, यह घनत्व 5.6 और उससे भी क्रमशः अधिक बढ़ता चला जा रहा है। और पृथ्वी का जो केंद्रीय भाग है, उस क्षेत्र में तो ऐसा माना जाता है कि घनत्व लगभग 11 है। तो इस प्रकार से घनत्व की जो बढ़ती प्रवृत्ति है, यह इस बात को इंगित करती है कि पृथ्वी के ऊपरी भाग हल्के पदार्थों से बना है और क्रमशः केंद्र की तरफ बढ़ने पर पदार्थ भारी होते गए हैं और इनका भार या इनका घनत्व जो है यह बढ़ता चला जा रहा है। तो ये तो हो गई घनत्व की बात। दूसरी जो बात है यह है, या दूसरा कारक है दबाव। दबाव या दाब। बच्चों, आप जानते हैं कि दाब पृथ्वी के अंदर अधिक है ऊपर की तुलना में। ये कैसे समझ में आता है? जब पृथ्वी के ऊपर से अत्यधिक दबाव के कारण नीचे में जैसे मान लीजिए पानी रिसकर चला जा रहा है, तो ये पानी क्या कर रहा है, अत्यधिक दबा रहा है और उसके कारण कभी-कभी पृथ्वी से भाप निकल आती है, बाहर कोई क्षेत्र से भाप निकल जाती है, या पृथ्वी के अंदर में यदि कोई कुआं है तो वहाँ पर गर्म पानी जो होता है, सामान्य धरातल की तुलना में कुएं का पानी गर्म होता है। तो ये पृथ्वी के अंदर की गर्मी, और गर्मी क्यों हो रही? अत्यधिक दबाव के कारण। पृथ्वी का ऊपरी भाग में दबाव कम है और क्रमशः भीतर की ओर जाने पर दबाव बढ़ता चला जा रहा है और इसी दबाव के कारण संभवतः ज्वालामुखी क्यों उद्गार हो रहे? क्योंकि अत्यधिक दाब के कारण जब नीचे में पदार्थ की मात्रा बढ़ जाती है तो किसी कमजोर क्षेत्र से लावा बाहर उद्गारित होता है।
और ज्वालामुखी का उद्गार हो जाता है। तो ये भी दबाव की सूचना देता है। ऊपरी भाग में हल्के पदार्थ है, लेकिन क्रमशः नीचे में पदार्थ धीरे धीरे जमने लगते हैं। आप कोई प्रयोग भी कर सकते हैं कि जब आप विभिन्न घनत्व के पदार्थ को मिला देते हैं, जैसे आप पानी में कुछ तत्व को मिला दीजिए और मिलाने के बाद उसको छोड़ दीजिए, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि जो भारी पदार्थ है वो नीचे में जम जाते हैं और हल्के पदार्थ है वो ऊपर में रह जाते हैं। तो इसी प्रकार से पृथ्वी में घनत्व भी आपने देखा कि ऊपर के जो तत्व है ये हल्के पदार्थों से बने हैं और नीचे के तत्व भारी पदार्थों से बने हैं। तो इस प्रकार से ऊपर से नीचे क्रमशः दबाव बढ़ता चला जा रहा है। पृथ्वी पर सबसे अधिक दबाव इसके केंद्र में पड़ता है और केंद्र से क्रमशः उत्तर की ओर बढ़ने पर दबाव कम, यानी ऊपर से केंद्र की तरफ़ दबाव के बढ़ने की प्रवृत्ति पाई जाती है। तीसरा जो तत्व है यह है तापमान। बच्चों, जैसा अभी मैंने बताया कि पृथ्वी के भीतर में अत्यधिक घनत्व है और अत्यधिक दबाव है और उसके कारण भीतर में जाने पर तापमान में भी वृद्धि हो रही है। एक अनुमान के अनुसार प्रति 32 किलोमीटर की गहराई पर जब हम जाते हैं तो लगभग तापमान एक डिग्री सेल्सियस के लगभग बढ़ जाता है। ये तापमान बढ़ने की प्रवृत्ति पृथ्वी के भीतर में काफ़ी अंदर तक देखी गई है, लेकिन यदि यही प्रवृत्ति रही तो पृथ्वी के अंदर का तापमान बहुत अधिक हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। पृथ्वी में जो तापमान के बढ़ने की प्रवृत्ति है, सतह के नीचे, पृथ्वी की जो सतह, सतह अर्थ सरफेस जिसको हम महसूस कर रहे हैं, जो हम देख रहे हैं, जिसको हम धरातल कहते हैं, उसके नीचे में तापमान जो है लगभग 500 डिग्री सेल्सियस तक पाया जाता है। लेकिन उसके भीतर जैसे जैसे हम भीतर की ओर जाते हैं, लगभग 100 किलोमीटर की गहराई पर जब हम जाते हैं तो यहाँ पर तापमान जो है यह 800 से 1200 डिग्री सेल्सियस तक होता है। यानी कि ये जो इतना तापमान बढ़ता चला जा रहा है, इस बढ़ने से भीतर की जो चट्टानें हैं यह गलनांक तक पहुँच जाती है। गलनांक मतलब चट्टानें गलने लगती है।
पहले चट्टानें धीरे धीरे तापमान बढ़ रहा है, चट्टानों का जो स्वरूप है वो लचीला होता है, इलास्टिक की भांति ऐसे खींचने की स्थिति में आ जाती है। और जब तापमान और भी बढ़ जाता है तो ये चट्टानें गल जाती है। और कितनी गलती है ये चट्टानें? लगभग ये गल करके तरल अवस्था में आ जाती है। और इस तरल अवस्था में जब चट्टानें आ जाती है तो उस क्षेत्र को पृथ्वी का दुर्बलता मंडल, एस्थेनोस्फीयर के नाम से हम इसे जानते हैं, जहाँ पर चट्टानें गल करके लगभग तरल अवस्था में, जिसको हम कह लावा कहते हैं, तो लावा के रूप में परिणित हो जाती है। और इस प्रकार से जो तापमान में बढ़ने की जो प्रवृत्ति यहाँ पर हमने देखी है, वह लगभग 100 मीटर की गहराई तक पहुँचने पर तापमान 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ रहा है। तो इस प्रकार से ये तापमान निरंतर बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन इसके बाद तापमान में बढ़ने की जो प्रवृत्ति है, प्रवृत्ति घट रही, तापमान बढ़ रहा है, लेकिन जो दर मैंने बताई थी तापमान के बढ़ने की, यह दर क्रमशः कम होती भीतर की ओर जाने पर, लेकिन भीतर की ओर जाने पर तापमान निरंतर बढ़ता चला जाता है। तापमान बढ़ने की ये जो दर है, लगभग पृथ्वी में 400 किलोमीटर की गहराई पर यदि हम जाते हैं तो यहाँ पर तापमान 1500 डिग्री सेल्सियस के लगभग पाया जाता है। इसी प्रकार से लगभग 700 किलोमीटर की गहराई में तापमान जो है यह 1900 डिग्री सेल्सियस के लगभग पाया जाता है। तो इस प्रकार से तापमान की जो बढ़ने की प्रवृत्ति है, पृथ्वी का जो भीतरी भाग है जिसको हम कोर कहते हैं, तो कोर कहाँ तक है? तो यदि हम पृथ्वी के केंद्र से लगभग एक ऐसा वृत्त बनाएँ जिसकी परिधि की लंबाई लगभग 2900 किलोमीटर के लगभग हो, तो उस क्षेत्र में 2900 किलोमीटर का जो क्षेत्र है, यहाँ पर तापमान 3700 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और इसी प्रकार से इक्यावन सौ किलोमीटर की गहराई में तापमान जो है यह तिरालीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो रहा है। तो इस प्रकार से तापमान निरंतर बढ़ता जा रहा है। बच्चों, आप जानते हैं कि पृथ्वी का जो केंद्र है सतह से ये कितना दूर है? यह लगभग 6378 किलोमीटर की गहराई, कुछ लोग 70, 71, कुछ 78, ऐसे अलग-अलग लोगों के प्रमाण हैं। तो लगभग पृथ्वी की जो गहराई है वो लगभग 378 हम मान के चल रहे हैं। तो इतनी गहरी पृथ्वी है। कुछ लोग तीन हज़ार, सॉरी, छः हज़ार तीन सौ इकहत्तर कहते हैं, कुछ छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर या इस बीच में अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग गहराइयों का उल्लेख किया है। तो पृथ्वी की ये जो गहराई है, यहाँ पे जो केंद्रीय भाग है, केंद्रीय भाग में सर्वाधिक तापमान पाया जाता है। तो इस प्रकार से तापमान, दबाव और घनत्व, ये तीन इस प्रकार के अप्राकृतिक कारक हैं जिसमें हम पृथ्वी का अंदर कैसा है इसका आकलन कर सकते हैं। ये बढ़ता जो तापमान है, इसी तापमान से चट्टान गलनांक पहुँच जा रही, लावा बन रही और यही लावा जब उद्गारित होकर के बाहर आता है तो हम इसे ज्वालामुखी का उद्गार कहते हैं। लेकिन ये उद्गार जो हो रहा है यह पृथ्वी के बहुत गहराई से नहीं हो रहा है, यह उसी क्षेत्र से हो रहा है लगभग आठ, जहाँ पर पृथ्वी की गहराई लगभग 100 किलोमीटर है, तो उसी क्षेत्र से लावा का उद्गार होता है। उसके नीचे लावा का उद्गार सामान्यतया नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है इसको हम आगे देखेंगे, लेकिन तापमान के बढ़ने की जो प्रवृत्ति है यह देखने को मिलती है। दूसरा जो कारक है यह कहलाता है प्राकृतिक कारक। प्राकृतिक कारक क्या है? तो इसके अंतर्गत हम दो बातों का उल्लेख करते हैं, एक ज्वालामुखी और दूसरा भूकंप। बच्चों, आप जानते हैं कि भूकंप एक ऐसा साक्ष्य, ऐसा प्रमाण, ऐसा एविडेंस है जिसके माध्यम से हमको पृथ्वी के अंदर की जानकारी को प्राप्त करने में बहुत अधिक सहायता मिलती है। ये भूकंप क्या है? जब पृथ्वी के भीतर में अत्यधिक दबाव पड़ता है और दबाव के कारण पृथ्वी के भीतर में कई प्रकार की संवहनिक तरंगे जन्म लेती हैं। ये तरंगे पृथ्वी के भीतर में निरंतर गतिशील है और यही जो गतिशील तरंगे हैं, इस गतिशील तरंगों का जहाँ से प्रारंभ होता है, ये तरंगे जहाँ पर इकट्ठे हुई और इकट्ठे होने के बाद यहाँ से ये तरंगे जब प्रारंभ होती है भूकंप के लिए, तो इस भूकंपीय लहरों का जो प्रारंभिक अवस्था होती है इसको अधिकेंद्र या एपिसेंटर के नाम से जाना जाता है। जहाँ से ये एपिसेंटर प्रारंभ होता है वहाँ से ये तरंगे निकलती हैं और विभिन्न दिशाओं की ओर प्रवाहित हो रही हैं। ये तरंगे कैसी होती है?
बच्चों, आपने कभी खेल-खेल में तालाब में कोई पत्थर फेंका होगा, और जब हम तालाब में दूर से पत्थर फेंकते हैं तो फेंकने के बाद जहां हमारा पत्थर गिरता है वहां से तरंगे उठना प्रारंभ होती है। प्रारंभ में ये तहरे, तरंगे बहुत तेजी से उठती है जहां पर पत्थर गिर रहा है उस केंद्र से, और वहां से फिर धीरे-धीरे उनकी जो गति होती है इसमें धीरे-धीरे क्षीणता आती है और ये जो लहरें हैं ये तट से आकर भी टकराती है, तब ये काफ़ी क्षीण हो जाती है, लेकिन ये जो गति है इसमें दोलन अधिक होता है। जहाँ पर केंद्र में पत्थर गिरा है वहाँ पर कम दोलायमान होती, लेकिन क्रमशः तट की तरफ या केंद्र से दूरी की ओर जाने पर इनमें जो दोलायमान होता है, गति होती है, वो अधिक हो जाती है। बच्चों, अभी हमने जैसे भूकंप के प्राथमिक, द्वितीयक और जो धरातली लहरें हैं इनके बारे में और इनकी हलचलों से हम भूगर्भ की जानकारियों को कैसे प्राप्त कर सकते हैं ये अभी हमने बताया। इसके बाद आप जानते हैं बच्चों कि भूकंप को ज्ञात करने के लिए एक भूकंप लेखी यंत्र बनाया गया है जिसको सिस्मोग्राफी यंत्र भी कहते हैं। ये सिस्मोग्राफी यंत्र दूरस्थ से आने वाली जो भूकंपीय तरंगे हैं, इन तरंगों को यह पकड़ लेता है और इन तर, ये तरंगे कहाँ से प्रारंभ हुई, कहाँ तक आ रही है, ये सब चीज़ें इस भूकंप मापी यंत्र के माध्यम से हमें पता चल जाता है कि कितने समय में भूकंप आने वाला है और उस आधार पर लोगों को पूर्व चेतावनी दे दी जाती कि भूकंप आने वाला है, जिससे उस क्षेत्र के लोग अपने आप को सुरक्षित करने का प्रयास करते हैं। जिन क्षेत्रों में यह जो भूकंप की स्थिति जो अभिलेखित होती है तो भूकंप आने की जानकारी मिलती है, लेकिन जहाँ पर यह स्थिति अभिलेखित नहीं हो पाती उस क्षेत्र को भूकंप का छाया क्षेत्र या शेडो एरिया के नाम से हम जानते हैं। बच्चों, अब हम आगे देखेंगे कि भूकंप कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार से भूकंप धरातल पर प्रकट हो सकते हैं। तो सबसे पहला है विवर्तनिक भूकंप। विवर्तनिक भूकंप जब भ्रंश तल के सहारे चट्टानों के सरकने की प्रक्रिया होती है तो उससे भूकंप आता है, इसे हम विवर्तनिक भूकंप कहते हैं। दूसरा जो भूकंप है यह है ज्वालामुखी जन्य भूकंप।
जब ज्वालामुखी प्रक्रिया किसी क्षेत्र में ज्वालामुखी का उद्गार हो रहा है, ज्वालामुखी प्रक्रिया संपन्न हो रही है, तो उद्गार के पूर्व एक भयंकर विस्फोट कभी-कभी होता है और इस विस्फोट से उस क्षेत्र का धरातल हिल जाता है और इससे भी भूकंप आते हैं। इसके बाद जब पृथ्वी की जो भूपर्पटी है, हम जानते हैं कि पृथ्वी की जब उत्पत्ति हुई थी तो यह आग का गोला थी। धीरे धीरे यह आग का गोला सिकुड़ते सिकुड़ते वर्तमान स्वरूप में आया है। तो ये भूपर्पटी में सिकुड़न आज भी जारी है, ऐसा विद्वानों का मत है। और जब भूपर्पटी में सिकुड़न आता है तो इससे भूकंप की उत्पत्ति हो सकती है। बच्चों, इसके पहले मैंने बताया था कि पृथ्वी के भीतर में दबाव अधिक है और ये दबाव जलवाष्प और गैस राशियों से अधिक बढ़ता चला जाता है। जब पृथ्वी के भीतर में गैस राशियों का विस्तार हो जाता है और वो निरंतर हलचल करके किसी क्षेत्र से बाहर निकलने का प्रयास करती है तो इससे भी भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। इसके अलावा धरातल को यदि आप देखते हैं तो धरातल में देखिए एक तरफ गहरे समुद्र है, कहीं समतल मैदान है तो कहीं ऊंचे पर्वत है। उसके बावजूद धरातल में एक संतुलन की स्थिति बनी हुई है जिसे हम आइसोस्टेसी या भू संतुलन कहते हैं। कभी यदि इस संतुलन में अव्यवस्था आ जाती है तो इससे भी भूकंप के झटके महसूस किए जा सकते हैं। ये तो जो मैंने भूकंप के झटके आने के कुछ प्राकृतिक कारण बताए। इसके अलावा कुछ मानवजनित क्रियाएं भी ऐसी होती है जिससे कि भूकंप आ सकते हैं। जैसे किसी क्षेत्र में खनन की प्रक्रिया हो रही है और खनन की प्रक्रिया के माध्यम से उस क्षेत्र की जो खाने हैं उसकी छत कई बार ढह करके नीचे गिर जाती है, तो उससे भी भूकंप आते हैं। इनको कोलैप्स अर्थक्वेक कहा जाता है। तो अचानक छत के ढह जाने से कोलैप्स हो जाता है और इस प्रकार से भूकंप की घटनाएं आती है। कहीं पर परमाणु परीक्षण होता है और इस परीक्षण के माध्यम से कहीं रासायनिक परीक्षण हो रहा है तो इससे विस्फोट किए जाते हैं और यह विस्फोट भी भूकंप के कारण बनते हैं।
इसके अलावा जब नदियों पर जल संचय के लिए बड़े-बड़े बांध बनाए जाते हैं तो इन बांध के कारण उस क्षेत्र में पानी के कारण वजन बढ़ जाता है और उससे भी भूकंप के झटके महसूस किए जा सकते हैं। तो ये तो भूकंप आने के कारण हुए। बच्चों, आप जानते हैं कि भूकंप दो प्रकार के होते हैं, एक स्थलों में आने वाले भूकंप और एक महासागर या जलीय क्षेत्रों में आने वाले भूकंप। तो जब स्थलीय भाग में भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं तो इसे स्थलीय भूकंप कहते हैं। आज भी जो अल्पाइन रेंज है, अल्पाइन पर्वत श्रेणियाँ जो है, इसके अंतर्गत हिमालय सम्मिलित है। तो इन क्षेत्रों में आज भी विभिन्न क्षेत्रों में भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। इसके अलावा महासागरीय क्षेत्र में कभी-कभी सागर के मध्यवर्ती या भीतरी भाग में और कई बार तटीय भाग में भूकंप के झटके आते हैं। इस भूकंप के झटकों से सागरीय क्षेत्र में जब भूकंप आते तो जो लहरों की आवृत्ति है ये बढ़ जाती, बहुत बड़े आकार की लहरें यहाँ पर विकसित होती है और ये बड़ी आकार की लहरों को हम सुनामी के नाम से जानते हैं। तो सुनामी क्या है? भूकंप नहीं है। भूकंप आने के कारण जो लहरों का विकास होता है इन्हें हम सुनामी कहते हैं। ये सुनामी आनों से तटीय भागों में बहुत अधिक क्षति होती है। तो ये भूकंप के प्रकार हुए। तो इसी प्रकार से भूकंप की लहरें होती है। भूकंप की लहरें जहां एपी सेंटर से, जहां पर भूकंपीय लहरों का सबसे पहले जहां से उद्गम होता है वह एपी सेंटर कहलाता है। और इस एपी सेंटर से जब लहरें निकलती हैं तो जब प्रारंभ होता है लहरों का तो सबसे पहले पी लहर या प्रधान लहरें निकलती है। इनको प्राथम-, प्राइमरी वेव्स या प्राथमिक तरंगे भी कहते हैं। ये प्रधान तरंगे होती है। ये तरंगे ध्वनि तरंग की भांति होती है। ध्वनि तरंग यानी ठोस क्षेत्र में भी ये गति करती है और इनकी जो गति होती है लगभग सात दशमलव आठ किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से यह निरंतर बहती है।
लगभग 2900 किलोमीटर की गहराई, यानी पृथ्वी का जो क्रोड एरिया है, केंद्रीय भाग वहाँ से प्रारंभ होता है, यहाँ पर भी यह तरंग काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है और इस क्षेत्र में यह लगभग इसकी गति कभी-कभी 13 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से यह बढ़ने लगती है। भूगर्भ से जब ये तरंगें गुजरती है तो इनके कण जो होते हैं ये परस्पर विपरीत दिशा में चलने लगते हैं या विपरीत दिशा में ये लहरों के जो कण होते हैं ये गमन करते हैं। और इस प्रकार से, इस प्रकार की जो लहरें होती है ये लंबात्मक होती है, लॉन्गिट्यूडनल लहरें होती है। और इसमें दूसरी एक और स्थिति होती है कि ये बहुत अधिक संपीड़नात्मक होती है, बहुत ज़्यादा गोल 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 घूमती है, लेकिन हमको ये स्थिर दिखाई देती है। तो इतनी ज़्यादा संपीड़नात्मक कंप्रेशनल वेव्स जो होती है ये पी लहरें होती है। इनकी आवृत्ति बहुत उच्च होती है, जबकि इनकी लंबाई छोटी होती है। ये लहरें जो होती है ठोस क्षेत्र में भी काफ़ी तेज़ी से गति कर सकती है, लेकिन तरल भागों में इनकी गति मंद हो जाती है। तो ये प्राथमिक लहरों की कुछ विशेषताएँ हैं। प्राथमिक लहरों के बाद दूसरी लहरें होती हैं जिन्हें आड़ी लहरें कहते हैं, ट्रांसवर्स वेव्स कहा जाता है इसको। ये एस लहरें कहलाती है, कोई कोई इन्हें सेकेंडरी वेव्स या द्वितीयक तरंगे भी कहते हैं। ये जो द्वितीयक तरंगे हैं इनका स्वरूप प्रकाश तरंग की भांति या जल तरंग की भांति होता है। इन लहरों में जो गति होती है ये प्राथमिक तरंगों की तुलना में 60% गति कम हो जाती है और इनकी जो गति होती है यह लगभग 4.35 किलोमीटर प्रति सेकंड तक होती है। लेकिन जब ये लहरें 2900 किलोमीटर की गहराई पर आ जाती तो यहाँ पर इनकी जो गति है यह लगभग 7 किलोमीटर प्रति गति के स्पीड से ये आगे की ओर बढ़ जाती है। ये जो ट्रांसवर्स तरंगे हैं इसे विरूपणीय तरंग भी कहते हैं।
इस तरंगों में जो इनके कण होते हैं, इनके कण की जो किरणें होती है ये लगभग समकोण पर मुड़ जाती है। ये इस तरंगों की विशेषता होती है कि ये समकोण में मुड़ करके ये चलने लगती है और ये पदा ये जो तरंगे होती है ये तरल पदार्थों से होकर के नहीं गुजरती और इसलिए जैसे ही तरल पदार्थ आता है ये समकोण की ओर मुड़ जाती है और इसीलिए पृथ्वी के मध्यवर्ती भाग से ये तरंगे नहीं गुजरती। तो ये इस प्रकार की जो तरंगों का उदाहरण है ये है द्वितीयक प्रकार की तरंगे या आड़ी तरंगे इसे कहते हैं। तीसरी प्रकार की जो तरंगे होती है इन्हें धरातलीय तरंग कहते हैं। सरफेस वेव्स भी इन्हें कहा जाता है। ये जो धरातली तरंगे है इसको एल तरंग कहते हैं। एल का मतलब होता है लॉन्ग या लंबी तरंगे होती है, ये सबसे अधिक लंबी होती है। इस प्रकार की जो तरंगे होती है इनका वेग बहुत कम होता है, लेकिन जिस केंद्र से ये निकलती है इस केंद्र से ये चारों तरफ क्रमशः फैल जाती है और फैलने के बाद ये तरंगे वापस गोल घूम करके केंद्र की तरफ ही आती है। इस प्रकार की जो तरंगे होती है ये जल में भी सक्रिय होती है। महासागरों में भी ये तरंगे उठती है और ऊंची ऊंची लहरों को ये विकसित करती है। इस प्रकार की जो तरंगे होती हैं ये सबसे अधिक विनाशकारी होती है, क्योंकि धरातल पर इसका अनुभव किया जाता है और धरातल पर अनुभव करने से जहाँ पर धरातल पर इसका प्रभाव पड़ता है वहाँ पर भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं और इसका जो दुष्परिणाम है ये हम सबने कम से कम टीवी के माध्यम से जो पिक्चर्स आते हैं तो आपने ऐसी तस्वीरों को देखा है। इसका प्रभाव जल पर और स्थल पर दोनों ही क्षेत्र में होता है। इनकी जो गति होती है लगभग तीन किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से ये तरंगे धरातल पर प्रवाहित होती है। तो इस प्रकार से ये प्राथमिक, द्वितीयक और जो तृतीयक तरंगे हैं, इन तरंगों के माध्यम से पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसी होगी, यानी जैसा बताया कि प्राथमिक तरंगे ये ठोस और तरल दोनों ही क्षेत्र से प्रवाहित हो रही है, लेकिन जो द्वितीयक तरंगे है वो तरल क्षेत्र से प्रवाहित नहीं होती, वहाँ से वह नब्बे अंश के कोण पर समकोण पर ये मुड़ जाती है और बाहर आने के बाद ये तरंगे विध्वंस करती है।
तो इससे पृथ्वी के अंदर में विभिन्न प्रकार के घनत्व या पृथ्वी के धरातल का, धरातल के भीतर की जो चट्टानों का स्वरूप है, इसमें भिन्नताएँ देखने को मिलती है। ये तरंगे जब भीतर से गुजरती है तो इनके मुड़ने के ढंग से ही हम पृथ्वी के अंदर की विभिन्न असंगतियों का पता हम लगा सकते हैं। और इसी के आधार पर जो पृथ्वी के अंदर में घनत्व अधिक है हम कह रहे हैं, तापमान अधिक है हम कह रहे हैं, तो हमारा जो ये विश्वास है, इस विश्वास को प्रबलता प्रदान करती है यही तरंगे। इन तरंगों को हम कैसे जानते हैं, कैसे समझ सकते हैं? बच्चों, आप जानते हैं कि भूकंप को जानने के लिए एक यंत्र बनाया गया है जिसको हम सिस्मोग्राफी यंत्र कहते हैं। तो ये सिस्मोग्राफी यंत्र जो है, जैसे ही सिस्मिक वेव्स किसी अधिकेंद्र से उत्पन्न होती है, ये सिस्मिक वेव्स जो है, ये सिस्मोग्राफी यंत्र इसमें हलचल करने लगता है। इसमें बताता है कि अधिकेंद्र में जो ये वेव्स उत्पन्न हो रही है और ये वेव्स उस आधार पे कितने समय में पृथ्वी पर आ जाएगी, किस क्षेत्र में भूकंप आएगा, इसकी सूचना ये सिस्मोग्राफी यंत्र देखता है। और यही यंत्र के माध्यम से ये जो तरंगे विभिन्न क्षेत्रों से होकर के जा रही है, तो इससे धरातल के भीतर की असंगतियाँ पता चलती है। कई बार ये तरंगे घनत्व की भिन्नता के कारण कुछ वक्राकार रूप में भी प्रवाहित होती है। तो इन तरंगों की भिन्नता के कारण हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसी है इसमें ज़्यादा विश्वस्त होते हैं। और मुख्य रूप से हम चार बातों का पता हमने लगाया है कि पृथ्वी का जो आंतरिक क्रोड है ये काफ़ी ठोस है। ये यही तरंगे बता रही है कि पृथ्वी का जो कोर एरिया है, जो केंद्रीय भाग है, ये बहुत अधिक ठोस है। इसी प्रकार से इस केंद्र का जो बाह्य जो क्षेत्र है, यह क्षेत्र लगभग तरल कीचड़ या दलदल जैसी स्थिति में यहाँ देखने को मिलता है। स्लरी इसमें ज़्यादा पाई जाती है। फिर पृथ्वी का एक क्षेत्र ऐसा भी है जो बहुत ही कोमल है, इसे दुर्बलता मंडल कहा गया है, दुर्बल क्षेत्र है। ये पृथ्वी की जो चट्टानें हैं, इन चट्टानों के गलनांक स्थिति के कारण यह दुर्बलता मंडल का विकास हुआ है। इसी प्रकार से पृथ्वी का जो स्थलीय भाग है यह कठोर तल के रूप में है। ये सभी बातें इन तरंगों के माध्यम से हमें पता चलती है।
तो भूकंप विज्ञान जो है ये अपने आप में बहुत ही इनकी जो तरंगे हैं ये पर्याप्त है पृथ्वी की आंतरिक संरचना को समझाने के लिए। तो इस प्रकार से ये जो प्राकृतिक तथ्य है ज्वालामुखी और भूकंप, इन दोनों के माध्यम से हम पृथ्वी का अंतरतम कैसा होगा इसे जानने का प्रयास किया है। ये तो हो गया पृथ्वी का जो आंतरिक, पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है इसको जानने के एक भौतिक कारक। भूकंप जब किसी क्षेत्र में आता है तो वो अपना क्या प्रभाव डालता है, बच्चों आइए ये भी हम जानें। तो सबसे पहले जब भूकंप आता है तो पूरी की पूरी भूमि हिल जाती है। उस क्षेत्र विशेष की जहाँ पर जिस केंद्र से भूकंप आता है उस क्षेत्र की भूमि पूरी तरीके से हिल जाती है और इसके हिलने से धरातल में कई प्रकार की विसंगतियाँ आती है। विसंगतियाँ, कोई क्षेत्र नीचे धंस जाता है, कोई ऊपर उठ जाता है, कहीं पर दरार आ जाती है, ऐसी आदि आदि विसंगतियाँ यहाँ पर आती है। और जब पर्वतीय क्षेत्र में भूकंप आता है तो भूमि स्खलन या मृदा स्खलन या फिर उस क्षेत्र में जो मड फ्लो तेजी से होता है, पंक प्रवाह तेजी से होता है, मिट्टी का द्रवण होने लगता है, आइस स्लाइडिंग होने लगती है, हिमस्खलन होने लगता है। तो ये सभी प्रभाव जो है भूकंप के कारण आते हैं। सागरी भाग में जैसा अभी बताया कि सागर में भूकंप आने से लहरें विकसित होती, बहुत बड़ी-बड़ी लहरें उठने लगती है, जिसे हम सुनामी लहर कहते हैं। ये भूकंप का ही की ही एक देन है। इसी प्रकार से नदियों के कभी-कभी बांध टूट जाते हैं, प्राकृतिक तटबंध जो है कभी-कभी टूट जाते हैं और उसके कारण क्या होता है, जो बांध में जो जल भरा रहता है यह जल चारों तरफ बिखर जाता है और इससे बाढ़ जैसी स्थिति का सामना हमें करना पड़ता है। नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। इसका आपको एक उदाहरण बता दूं कि सन 1950 में असम में जब भूकंप आया था तो ब्रह्मपुत्र की जो सहायक दिहांग नदी है ये बहुत बुरी तरीके से बाढ़ग्रस्त हो गई थी। तो ये एक भूकंप की प्रक्रिया के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। इसी प्रकार से भूकंप आने से लाखों लोगों की असामयिक मौत होती है।
आपने जितने भी भूकंप सुने हैं तो उस भूकंप के क्षेत्र में, क्योंकि भूकंप कभी-कभी ऐसा होता है कि सिस्मोग्राफी यंत्र बता रहा है, चेतावनी मिल रही, लेकिन चेतावनी कुछ समय पहले ही मिलती है। यदि रात में आदमी सोता है और रात में भूकंप आता है तो क्या होता है, कई व्यक्ति जो है मौत के मुंह में समा जाते हैं। जैसे 23 जनवरी सन उन्नीस सौ छप्पन में जब चीन में भूकंप आया था तो इसमें बहुत से लोग काल कवलित हो गए थे। इसी प्रकार से जब 26 जनवरी 2001 में गुजरात में भूकंप आया था, या फिर उन्नीस सौ सैंतीस में आए कलकत्ता के भूकंप में अनेक लोग काल कवलित हुए थे, अनेकों की मौत असामयिक हो चुकी थी। तो यह भूकंप का प्रभाव है। फिर धरातल का कोई क्षेत्र ऊपर उठ जाता है तो कोई क्षेत्र नीचे धंस जाता है। बच्चों, इसका भी एग्जाम्पल बता रही हूँ। सन 1819 में जब सिंधु नदी के डेल्टा के पास भूकंप आया था तो लगभग 4500 वर्ग किलोमीटर का एक विस्तृत क्षेत्र जो डेल्टा का था यह धंस गया था और बहुत सा भाग जो है समुद्र में समा गया था। तो यह एक भूकंप की परिणति, उसका रिजल्ट हम इसको कह सकते हैं। कई बार भूकंप के कारण एक वृहत क्षेत्र में दरार उत्पन्न हो जाती है और इस प्रकार की जो दरार है, सन अठारह सौ संतानवे में जब असम के क्षेत्र में भूकंप आया था तो वहाँ पर लगभग 19 किलोमीटर लंबी और 10 मीटर चौड़ी दरार विकसित हो गई थी। अब आप जानते हैं यदि ज़मीन पे खूब बड़ी दरार आ जाए तो कितने ही घर टूट जाएंगे, नदियों का प्रवाह जो है उस दरार में कई बार समा जाता है, कभी उसके किनारे नदी का मार्ग बदल जाता है। तो ऐसी बहुत सी प्रक्रियाएं संपन्न होती है। इसी प्रकार से आग लगने की क्रिया भी होती है। मान लीजिए जब भूकंप आ रहा है तो कोई कारखाने में कार्य चल रहा है या कोई खदान जो है वहाँ पर कोई कार्य चल रहा है, घरों में भी कार्य चलता है और जैसे ही भूकंप आता है, धरातल हिलता है तो उस क्षेत्र में आग भड़क जाती है। और इस प्रकार की आगजनी की जो घटनाएं हैं, सन 1923 में जापान में जो टोक्यो या योकोहामा के क्षेत्र में भूकंप आया था तो इससे एक वृहत आगजनी की घटना घटी थी। तो ये इस प्रकार के कई प्रभाव भूकंप के कारण संपन्न होते हैं। तो ये तो बच्चों भूकंप की स्थिति हुई।